हेलो एवरीवन, आज का जो मेरा सेशन है ये एक स्पेशल सेशन है और बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है। Lakshya 2024 Test Series, यानी अगर आप NIMCET और सीयूईटी के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये Lakshya 2024 Test Series जो है ये आपके लिए एक माइलस्टोन होगी। ये Test Series किस तरह से आपकी रैंक में बूस्टअप करेगी, किस तरह से आप टॉप रैंकर बनेंगे और क्या-क्या एडवांटेज होंगे उसके बारे में हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं बोलना चाहूंगा, आपने एक बात देखा होगा कि NIMCET 22 और 23 के पेपर में काफी डिफरेंस था। जहां NIMCET 22 का पेपर काफी इजी था, इसीलिए उसका कट ऑफ हाई भी गया था, वहीं 23 का पेपर थोड़ा सा लेंदी था, अनएक्सपेक्टेड था, क्वेश्चन बैलेंस नहीं थे, टॉपिक का डिस्ट्रीब्यूशन इक्वल नहीं था और उस वजह से जो बच्चे सेल्फ स्टडी कर रहे थे उनमें से कुछ बच्चों की हो सकता अच्छी रैंक ना आई हो। और ऐसे कई सारे बच्चे जो इन्होंने ड्रॉप लिया, अभी कई सारे बच्चे ऑलरेडी ड्रॉप लेके जुड़ चुके हैं ड्रॉपर बैच में, पर जो बच्चे NIMCET 24 के लिए सेल्फ स्टडी कर रहे हैं उनके लिए ये Test Series कैसे इंपॉर्टेंट है, क्या-क्या हेल्प करेगी वो बताना चाहूंगा। नंबर वन थिंग, जब हम सेल्फ स्टडी कर रहे होते हैं तो हमारे लिए ये जानना बहुत जरूरी होता है कि हम कहां पर स्टैंड कर रहे हैं, यानी जो मैं पढ़ रहा हूं उसका पढ़ाई का तरीका सही है कि नहीं। और मैं डैम श्योर कि ये Test Series आपकी टॉप रैंक ले जाने में 100% हेल्प करने वाली है, क्योंकि ये Test Series थोड़ी इस बार यूनिक तरीके से डिजाइन की गई है और इसकी स्टार्टिंग टेस्ट जो है वो सिक्स्थ ऑफ अगस्त से स्टार्ट होगा। तो इसमें मैंने दो तरह की चीजें रखी हैं, एक फुल लेंथ टेस्ट और एक मॉक टेस्ट पेपर। स्पेशली ये Test Series उन बच्चों को सबसे ज्यादा हेल्प करेगी जो सेल्फ स्टडी कर रहे हैं। कैसे कि आपने जो भी कवर किया है उसका आप हर वीक टेस्ट देंगे और टेस्ट देने के बाद एक यूनिक चीज जो Impetus Gurukul के अलावा कोई नहीं करता, इस पेपर का लाइव एनालिसिस भी होगा, यानी कंप्लीट लाइव एनालिसिस होगा जिसमें मैथ्स, रीजनिंग और कंप्यूटर के क्वेश्चन डिस्कस किए जाएंगे। यानी आपको अभी से सिक्स्थ ऑफ अगस्त से जो टेस्ट होगा, पहले टेस्ट से ही कंप्लीट फुल पेपर मिलेगा 120 क्वेश्चन का। फिर आप बोलेंगे सर इसको आप एफएलटी और मॉक क्यों दो चीजें जोड़ रहा हूं, मैं बताता हूं। एफएलटी में हम आपको अभी पूरा सिलेबस ना देंगे, देके 50 क्वेश्चन मैथ्स के, 40 एलआर के, 20 कंप्यूटर के और 10 इंग्लिश के ही देंगे। बट मैथ्स का सिलेबस जैसे स्टार्ट करेंगे अलजेब्रा से, ठीक, एलआर के भी कुछ टॉपिक्स और ऐसे ही कंप्यूटर के भी नंबर सिस्टम से स्टार्ट करेंगे और इंग्लिश के बेसिक। और जैसे जैसे हर वीक आपको यह भी बताया जाएगा कि अब इसमें क्या-क्या टॉपिक ऐड हो रहे हैं।
ठीक है, तो नंबर वन थिंग, इसमें मैं स्टडी मटेरियल नहीं दूंगा। ये क्या क्या होता है, Impetus Gurukul की टेस्ट सीरीज अलग अलग तरह से डिजाइन की जाती है। ये टेस्ट सीरीज जब आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, अपने ढंग से पढ़ाई कर रहे हैं, आप किसी भी बुक से पढ़ें। देखिए पेपर तो ऐसा ही होता है, पेपर जो आता है वो कोई ऐसा नहीं होता कि इस पर्टिकुलर बुक से आता है। आप जिस भी बुक से पढ़ रहे हैं, जिस भी तरीके के मटेरियल से पढ़ रहे हैं, पर जब ये आपको Test paper मिलेंगे, और Test paper बहुत ही अलग तरह से डिजाइन किए गए हैं इस बार, तो ये जो Test paper जब आप देंगे तो आपको पता चलेगा आप जो भी पढ़ रहे हैं उसका ट्रैक सही है कि नहीं है। और जब मंडे को, मंडे के बाद मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे में इन पेपर का एनालिसिस होगा, जिसमें मैथ्स पेपर को कंप्लीट डिस्कस किया जाएगा, एलआर को भी किया जाएगा और कंप्यूटर फंडामेंटल को भी किया जाएगा। ये मैं फिर बोलूंगा यूनिक चीज है, आपको बाकी जगह प्रिंटेड सॉल्यूशन मिल सकते हैं, पर Impetus Gurukul में इसके लाइव एनालिसिस मिलेंगे आपको, और साथ में प्रिंटेड सॉल्यूशन भी रहेंगे, तो आप प्रॉपरली नोट्स बनाएंगे। और जब एनालिसिस क्लास होगी, टेस्ट वन के बाद एनालिसिस क्लास होगी, तो टेस्ट टू में क्या आएगा, टेस्ट थ्री में क्या आएगा, तो धीरे धीरे मैथ्स के सिलेबस को बढ़ाएंगे। बट फिफ्टी क्वेश्चन का मैथ्स होगा, एलआर में कुछ टॉपिक को स्टार्ट करेंगे, एलआर में वैसे कोई सिलेबस नहीं होता, फिर भी कुछ टॉपिक के वेटेज को बढ़ाते चलेंगे, ऐसे ही कंप्यूटर में करेंगे और इसी तरह से इंग्लिश में करेंगे। तो इसमें मैं आपको फुल लेंथ टेस्ट दूंगा। जब फुल लेंथ टेस्ट चलते चलते सिलेबस हम 50 से 70% को क्रॉस कर जाएंगे, then mock test series start होगी। यानी मॉक टेस्ट सीरीज का मतलब होता है सिमिलर टू एक्चुअल एग्जाम। और फिर ये चलेंगे और लगभग एफएलटी और मॉक पेपर को मैं मिला लूं तो I am damn sure कि ये हंड्रेड, हंड्रेड भी नहीं, one twenty five plus test papers होंगे। और इस तरह से आप अपने को समय रहते हुए असेस कर पाएंगे। जैसे मैंने देखा जो इस साल बच्चों ने ड्रॉप लिया, और कुछ बच्चे ऐसे भी थे जिनकी रैंक 1000, 1100, 1200, 1300 थी। जब मैंने उनसे पूछा इतनी अच्छी रैंक आई कैसे पढ़ाई की, उन्होंने कहा सर सेल्फ स्टडी की। मैंने पूछा कोई टेस्ट सीरीज की, बोले नहीं कि सर यही गलती हो गई। तो क्या होता है, कई बच्चे जो डिसिप्लिन होते हैं, देखिए सेल्फ स्टडी का मतलब होता है हाईली डिसिप्लिन बच्चा। अगर आप हाईली डिसिप्लिन है, आप सिक्स से एट आवर पढ़ रहे हैं, तो भी आपको अपने आप को जानना बहुत जरूरी होता है और सही समय पे जानना जरूरी होता है। इसलिए मैं आपकी ये फुल लेंथ टेस्ट सीरीज और मॉक टेस्ट सीरीज इस बार अगस्त से स्टार्ट कर रहा हूं। आप भी देख रहे हैं कि दिन पे दिन कंपटीशन बढ़ता जा रहा है। अब क्योंकि जिनका इलेवेंथ ट्वेल्थ में मैथ्स नहीं था या ग्रेजुएशन में जो बीकॉम भी कर रहे हैं, जो बीए भी कर रहे हैं, जो बीटेक भी कर रहे हैं, वो भी NIMCET दे सकते हैं, बशर्त है कि उनका ग्रेजुएशन में वन सेमेस्टर में मैथमेटिक्स या स्टेटिस्टिक्स होना चाहिए, ये रूल है। पर अक्सर बच्चों के मैथमेटिक्स और स्टेटिस्टिक्स होते हैं। बीटेक वाले बच्चों की एंट्री बढ़ रही है, नंबर ऑफ सीट्स लिमिटेड है, एनआईटीज के प्लेसमेंट टॉप है, सीयूटी में भी डीयू, जेएनयू, बीएचयू जुड़े हुए हैं और सीयूटी का सिलेबस सिमिलर टू NIMCET हो गया, ये भी अच्छा हुआ। तो इसका मतलब आप अगर NIMCET की प्रिपरेशन कर रहे हैं, अगर आपका लक्ष्य NIMCET है, तो आप इसका मतलब सीयूटी की डायरेक्ट प्रिपरेशन कर रहे हैं। आपने देखा इस बार जो बच्चे NIMCET में टॉप रैंकर हैं उन्हीं बच्चों के सीयूटी में भी स्कोर हाई है। इसका मतलब हम दोनों तरह की प्रिपरेशन कर सकते हैं और इन NIMCET की तैयारी से इंडिया का कोई भी एग्जाम निकाला जा सकता है, बस शर्त है कि हम सही समय पे सही एक्शन लें। अब मान लीजिए कि आपके पास स्टडी मटेरियल भी नहीं है या आपके पास कंटेंट भी चाहिए, तो फिर आप सी Test Series जो ऑलरेडी चल रही है वो ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि मैंने जो Lakshya Test Series रखी है इसमें मैंने फुल लेंथ पेपर और मॉक पेपर्स को इंक्लूड किया गया है। आप सेल्फ स्टडी से कमिटमेंट नहीं आ रहा, मैं बोलूंगा आप रेगुलर बैच ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे अभी एक बैच स्टार्ट हुआ था 25 जुलाई को और अब हम लोग 16 अगस्त को एक न्यू बैच भी करेंगे। पर ये बैचेस स्पेशली उन बच्चों के लिए होता है जो कि सेल्फ स्टडी या रेगुलर डिसिप्लिन नहीं रहते। देखिए हमेशा मैं एक बात बोलूंगा, सही समय पे सही एक्शन लेना बहुत जरूरी है। कुछ बच्चे कई बार फी बचा तो लेते हैं कि चलो हम सेल्फ ही करते रहेंगे, चलो हम कर लेंगे, पर समय बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जब बच्चों की रैंक बाउंड्री पे होती है और ऐसे बच्चों से जब मैं, मुझे ऐसा लगता है कि देखिए आपकी रैंक थोड़ी सी अगर सही गाइडेंस मिल गया होता तो हो सकता आप इन हो जाते, तो ऐसे समय में आप लोगों को राइट डिसीजन लेना जरूरी है, क्योंकि समय बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यदि आपकी सेल्फ स्टडी अच्छी चल रही है तो ये Lakshya Test Series आपके लिए माइलस्टोन होगी। अगर आपको स्टडी रेगुलर नहीं है 4 टू 6 आवर, मैं बोलूंगा कि या तो अभी जो लास्ट बैच स्टार्ट हुआ वो ज्वाइन कर सकते हैं, या 16 अगस्त से जो बैच स्टार्ट होगा वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। और अपने आप को रेगुलर असिस्ट करना। अच्छा, रेगुलर कोर्स जब कोई बच्चा ज्वाइन करता है तो उसमें by default test series, study material, papers के सॉल्यूशन, क्योंकि Impetus Gurukul में एक चीज हमेशा आप ध्यान रखिए कि जो भी स्टडी मटेरियल दिया जाता है वो नॉर्मली पूरी तरह से डिस्कस भी होता है प्रिंटेड सॉल्यूशन के साथ साथ। और जब वो डिस्कशन होता है तो कई सारी नई नई अप्रोचेस क्लिक करती हैं, किस ढंग से करना है, क्योंकि एक चीज सबसे इंपॉर्टेंट है वो है क्वेश्चन सॉल्विंग अप्रोच। मैथ्स बनती है, मैं देखता हूं बच्चे बोलते हैं सर आती, और सही में आती भी है, एलआर भी आती है, पर क्वेश्चन को कैसे मिनिमम टाइम में किया जाए। जैसे कई बच्चे बताते हैं जब यहां आने के बाद, इम्पीटस में आने के बाद, कि सर हमने पूरी मैथ्स करी, पर जब हम आपके साथ पढ़ते हैं तो हम, हम तो मेथड से करने की आदत थी, हमको ये पता ही नहीं था कि ऑप्शन से या लॉजिक से या ट्रिक से भी हो सकता है। ये सारी चीजें आप इम्पीटस के साथ रह के सीख सकते हैं। तो मैं आप सबको यही बोलूंगा कि अगर आपका टारगेट है 24, तो Lakshya NIMCET 24 Test Series आपके लिए सबसे हेल्पफुल Test Series होगी। Thank you and all the best.